नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है राजस्थान जोधपुर बीकानेर जिले की बड़ी खबरें। राजस्थान की थर्मल इकाइयों को कोयला आपूर्ति को लेकर मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के प्रयास रंग लाए हैं। छत्तीसगढ़ सरकार ने राजस्थान राज्य विद्युत उत्पादन निगम को पारसा ईस्ट कांटा बासन कोल ब्लॉक के द्वितीय चरण के तहत 1136 हेक्टेयर क्षेत्र में कोयला उत्खनन के लिए वन भूमि व्यपवर्तन की अनुमति दे दी है। अब प्रदेश की थर्मल इकाइयों को कोयले की सुचारू आपूर्ति हो सकेगी। इसको लेकर मुख्यमंत्री अशोक गहलोत शुक्रवार को रायपुर जाकर छत्तीसगढ़ के सीएम भूपेश बघेल से मुलाकात की थी और राजस्थान को कोयले की सुचारू आपूर्ति के लिए राजस्थान राज्य विद्युत उत्पादन निगम को आवंटित कोल ब्लॉक में माइनिंग करने की स्वीकृति शीघ्र जारी करने का अनुरोध किया था। रक्षा मंत्रालय ने शनिवार को 21 नए सैनिक स्कूल खोलने की मंजूरी दी है। इनकी स्थापना एनजीओ, निजी स्कूलों और राज्य सरकारों के साथ साझेदारी में होगी। ये स्कूल छठी क्लास से शुरू होंगे। देश भर में पार्टनरशिप मोड में सरकार ऐसे उन्यासी और नए सैनिक स्कूल खोलेगी। रक्षा मंत्रालय की ओर से जारी प्रेस नोट के मुताबिक ये नए स्कूल मौजूदा सैनिक स्कूलों से अलग होंगे। इन सौ स्कूलों को खोलने के पीछे का प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का लक्ष्य छात्रों को नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के तहत क्वालिटी एजुकेशन और सेना में शामिल होने सहित करियर के बेहतर अवसर प्रदान करना है। राजस्थान की पूर्व मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे फिर चर्चा में हैं। हाल ही में राजे ने पीएम नरेंद्र मोदी से तीन साल बाद वन टू वन मुलाकात की थी। इसके बाद अब राजे ने बीजेपी के संगठन महामंत्री बीएल संतोष से भी मुलाकात की है। कुछ दिनों से राजे लगातार सक्रिय बनी हुई हैं। वे पार्टी के सीनियर नेताओं से मुलाकात कर रही हैं। उत्तराखंड और यूपी के सीएम के शपथ कार्यक्रम में भी शामिल हुए। राजे की पीएम से मुलाकात की राजनीतिक हलकों में काफी चर्चा है। यूपी की योगी सरकार के बाद अब केंद्रीय कैबिनेट ने भी बड़ा फैसला लिया है। कैबिनेट ने पीएम गरीब कल्याण योजना को छह महीने बढ़ाने का फैसला लिया है। इससे पहले यूपी में योगी आदित्यनाथ ने सीएम पद की शपथ ग्रहण करने के दूसरे ही दिन यानी शनिवार को मुफ्त राशन योजना तीन महीने के लिए बढ़ाई है। पहले ये योजना मार्च 2022 तक थी, लेकिन योगी कैबिनेट की पहली बैठक में इस योजना को तीन माह तक बढ़ाने पर मुहर लगाई गई है। दिल्ली की केजरीवाल सरकार की तर्ज पर राजस्थान में मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने इस बजट में बिजली के बिलों को माफ करने का ऐलान किया है। इसको लेकर लोगों में ये दिलचस्पी है कि आखिर उनके घरों पर आने वाला बिजली का बिल कितना कम होगा या पूरा माफ होगा। जयपुर डिस्कॉम की ओर से मुख्यमंत्री की बजट घोषणा को मूर्त रूप देने के लिए जो प्रस्ताव फाइनेंस डिपार्टमेंट को भिजवाया है, उसे देखकर ये काफी हद तक पता चल जाएगा कि लोगों को इस घोषणा का कितना फायदा होगा। डिस्कॉम की ओर से जो बिजली के बिलों में अनुदान देने का प्रस्ताव भिजवाया है, उसमें उपभोक्ताओं को सात सौ अस्सी रुपये तक का फायदा होगा। वहीं 50 यूनिट तक बिजली का उपभोग करने वाले लोगों को इस योजना का सबसे ज्यादा फायदा होगा। ऐसे उपभोक्ताओं को बिजली उपयोग के लिए एक भी रुपए नहीं देने पड़ेंगे।
मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने कहा कि जोधपुर में एलिवेटेड रोड बनाने के लिए केंद्रीय परिवहन मंत्री नितिन गडकरी ने उनसे वादा किया है। इस काम के लिए गडकरी डीपीआर बनवा रहे हैं। संभव है कि कुछ जगह पर इस रोड को अंडरग्राउंड बनाना पड़े। ये बात मुख्यमंत्री ने जोधपुर में विकास कार्यों का निरीक्षण करने के बाद मीडिया से बातचीत के दौरान कही। जोधपुर में होली के दूसरे दिन से ही घरों में पूजित गवर माता पूजन के दौरान तीजनियां गाजे बाजे के साथ कुम्हारिया कुआं घोड़ला लेने पहुंची। दो साल बाद घोड़ला गवर पूजन स्थल लाने की परंपरा निभाने के प्रति तीजनियों में उमंग और उत्साह नजर आया। सजी धजी तीजनियां ईसर और गवर की झांकी के साथ ढोल थाली की धुनों पर झूमती और पारंपरिक गवर गाते हुए मिट्टी के छिद्र युक्त पात्र घोड़ला लेने पहुंची। गवर पूजने वाली तीजन व माहेश्वरी महिला मंडल के वरिष्ठ सदस्य प्रभा वैद्य ने बताया कि रामनवमी के दिन घोड़ले का जलाशय में विसर्जन किया जाता है। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने शनिवार को एक मिनी बस में बैठकर जोधपुर शहर का तूफानी दौरा कर विकास कार्यों का अवलोकन किया। उन्होंने शहर में चल रहे विभिन्न विकास व विस्तार कार्यों को नजदीक से देखा और उनकी प्रगति की समीक्षा की। साथ ही विकास कार्यों के प्लान की अधिकारियों से जानकारी ली और कार्य निर्धारित समय में पूर्ण कराने के निर्देश दिए। मुख्यमंत्री ने सुरपुरा बांध, टाउन हॉल, जिला अस्पताल पावटा, अंतर्राष्ट्रीय ऑडिटोरियम व कल्चरल सेंटर, केंद्रीय बस स्टैंड, नया तालाब में जीर्णोद्धार व विकास कार्यों को नजदीक से देखा। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत का शहर भ्रमण के दौरान कई स्थानों पर जोरदार स्वागत किया गया। रास्ते में कई जगह लोगों ने मुख्यमंत्री का स्वागत किया और उनको बड़ी बड़ी फूल मालाएं पहनाई। लोगों ने जन कल्याणकारी बजट के लिए मुख्यमंत्री का आभार जताया। रोडवेज बस स्टैंड स्थल पर बड़ी संख्या में कर्मचारी मुख्यमंत्री का कटआउट लेकर जमा हुए थे। इन कर्मचारियों ने मुख्यमंत्री का ओल्ड पेंशन स्कीम फिर से लागू करने के लिए आभार जताया। टाउन हॉल, नया तालाब आदि जगहों पर भी उनका जोरदार स्वागत किया गया। एक मीडिया रिपोर्ट के अनुसार बीसीसीआई इस साल इंडियन प्रीमियर लीग 2022 के स्पॉन्सरशिप से 1000 करोड़ रुपए से अधिक की कमाई करेगा। ये आईपीएल के 15 सीजनों में अब तक की बीसीसीआई की ओर से अर्जित रिकॉर्ड प्रायोजन राजस्व होगा। बीसीसीआई ने इस साल टाटा के रूप में एक नए शीर्षक प्रायोजक और दो नए सहयोगी प्रायोजकों के साथ करार किए हैं। धौलपुर समेत देश के चार अन्य राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूल का नज़ारा इस साल बदल जाएगा। देश भर की छात्राएं पहली बार छठी और नौवीं कक्षा में दाखिलों के लिए तीन अप्रैल को होने वाली संयुक्त मिलिट्री स्कूल प्रवेश परीक्षा में शामिल होंगी। परीक्षा में पास होने वाली छात्राओं को वरीयता अनुसार सत्र 2022-23 में प्रवेश मिलेंगे। धौलपुर, अजमेर, हिमाचल प्रदेश के चैल, कर्नाटक के बेलगाम और बेंगलुरु में स्थित राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूल में अब तक छात्र ही पढ़ते रहे हैं। भर्ती प्रतियोगी परीक्षाओं में नकल और पेपर लीक की घटनाओं को रोकने के लिए राजस्थान सरकार ने विधानसभा में बिल पारित तो कर दिया, लेकिन अब बेरोजगारों की मांग है कि इसे धरातल पर जल्द लाया जाए। एक महीने बाद नए साल की भर्ती परीक्षाओं का दौर शुरू होने जा रहा है। राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड और आरपीएससी की ओर से विभिन्न मांगों में अस्सी हजार पदों पर भर्ती की जाएगी। इन पदों पर नौकरी पाने के लिए प्रदेश में बीस लाख से अधिक बेरोजगार तैयार बैठे हैं।
देश दुनिया में कोविड महामारी के कमजोर पड़ने के बाद अब लोग सैर सपाटे पर आने जाने लगे हैं। इसका असर अब ट्रेन, बस के अलावा एयर ट्रैफिक पर भी देखने को मिल रहा है। जयपुर एयरपोर्ट पर गर्मियों की छुट्टियों में बढ़ते एयर ट्रैफिक को देखते हुए एयरलाइंस कंपनियों ने अप्रैल से 18 फ्लाइट्स का ऑपरेशन और बढ़ाने का निर्णय किया है। इसमें एक इंटरनेशनल फ्लाइट भी फिर से शुरू होगी, जो जयपुर से सीधे बैंकॉक जाएगी। इसके अलावा भोपाल, धर्मशाला, पटना, वाराणसी और दुर्गापुर शहर को भी जयपुर से सीधी फ्लाइट के जरिए जोड़ा जाएगा। पंजाब की जीत के बाद अब आम आदमी पार्टी राजस्थान में संगठन को मजबूत करने की तैयारी में है। 2023 में आप राजस्थान में विधानसभा चुनाव लड़ेगी। आम आदमी पार्टी ने बीजेपी और कांग्रेस दोनों पार्टियों की मिलीभगत बताते हुए राजस्थान से जड़ से उखाड़ने का दावा किया। इसके साथ साथ कांग्रेस पर हमला बोलते हुए ये भी कहा कि कांग्रेस पार्टी बीजेपी से नहीं बल्कि खुद से लड़ रही है। राजस्थान में अगले साल चुनावी तैयारियों को लेकर आपके राज्यसभा सांसद संजय सिंह ने जयपुर में पत्रकारों से वार्ता कर चुनाव लड़ने का ऐलान किया। सिंह ने कहा कि केजरीवाल के नेतृत्व में दिल्ली के विजन पर राजस्थान में चुनाव लड़ा जाएगा। उन्होंने कहा कि पंजाब में आम आदमी पार्टी की ऐतिहासिक जीत हुई है। राजस्थान के अजमेर में 2 अप्रैल नव संवत्सर के मौके पर नव संवत्सर समारोह समिति अजयमेरू के तत्वाधान में अनेक कार्यक्रम आयोजित किए जाएंगे। आयोजन का आगाज नववर्ष की पूर्व संध्या से होगा। समिति के अध्यक्ष निरंजन शर्मा के अनुसार 2 अप्रैल को नव संवत्सर का पहला दिन होगा। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
SBT News के और भी वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।